नमस्कार आदाब, मैं जिशान शेख, lantraniews में आपका स्वागत है। बिहार विधानसभा चुनावों में राष्ट्रीय जनता दल के नेता tejaswiyadav ने नतीजे को लेकर गुरुवार को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें वो पार्टी की हार के बाद भी काफ़ी जोशीले अंदाज में नजर आए। तेजस्वी इन चुनावों में जीत तो हासिल नहीं कर सके, लेकिन उनकी पार्टी सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी है। तेजस्वी ने पत्रकारों से कहा कि चाहे मुख्यमंत्री की कुर्सी पर कोई भी बैठे, असली विजेता वही है और जनादेश उनके पक्ष में आया है। तेजस्वी ने पोस्टल बैलेट की गिनतियों में फ्रॉड का भी आरोप लगाया और पूर्ण मतगणना की मांग की। उन्होंने कहा कि 20 सीटों पर बहुत कम अंतर था। विपक्षी नेता ने कहा कि पीएम नरेंद्र मोदी और नीतीश कुमार धन बल छल से इस 31 साल के नौजवान को रोकने में नाकामयाब रहे, लेकिन आरजेडी को सिंगल लार्जेस्ट पार्टी बनने से रोक नहीं पाए। तेजस्वी ने कहा कि जनादेश महागठबंधन के लिए था, मुख्यमंत्री चोर दरवाजे से अंदर आना चाहते हैं। तेजस्वी ने कहा, देखिए नीतीश कुमार के चेहरे की चमक कहां चली गई है, वो तीसरे नंबर पर आ गए हैं। ये बदलाव का जनादेश है। नीतीश कुमार मुख्यमंत्री के पद पर बैठे हैं, लेकिन हम लोगों के दिलों में बैठे हैं। तेजस्वी ने वोटों की दोबारा गिनती की मांग करते हुए अपने कुछ उम्मीदवारों के वोटों में बिल्कुल कम अंतर होने का हवाला दिया। उन्होंने ये भी सवाल किया कि पोस्टल बैलेट शुरू में क्यों नहीं गिने गए थे और आरोप लगाया कि कई सीटों पर पोस्टल बैलेट्स को अवैध घोषित कर दिया गया था। उन्होंने मांग की कि जिन पोस्टल बैलेट्स को अवैध घोषित किया गया था उन्हें सामने लाया जाए। चुनाव आयोग के आंकड़ों के अनुसार एनडीए को 84,900 वोटों की बढ़त मिली। एनडीए और विपक्ष के बीच वोटों का अंतर महज शून्य दशमलव दो फीसदी का रहा। कई एग्जिट पोल्स में दिखा कि tejaswiyadav के इन चुनावों में जीत होने वाली है, लेकिन एनडीए की पीठ पर सवार नीतीश कुमार लगातार चौथे टर्म के लिए मुख्यमंत्री बनने वाले हैं। बता दें कि 243 सीटों वाली विधानसभा में 122 बहुमत का आंकड़ा था। बीजेपी और जेडीयू ने साथ मिलकर 125 सीटों पर जीत हासिल की थी। बीजेपी को 74 सीटें मिली थी। वहीं नीतीश कुमार को बस 43 सीटों पर जीत मिली। आरजेडी ने अकेले 75 सीटों पर जीत हासिल की। Bureau report, lantraniews.